गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम ब्रायोफाइट्स के आर्थिक महत्व को जानने की कोशिश करेंगे। Economic importance of bryophytes. Bryophytes अब तक हम पढ़ चुके हैं। दो तीन प्रीवियस लेक्चर में हमने ब्रायोफाइट्स का क्लासिफिकेशन पढ़ा था, ब्रायोफाइट्स के हमने जनरल कैरेक्टर्स पढ़े थे। आज हम जिस विषय पर बात करेंगे वो है Economic Importance of Bryophyta. Bryophyta समूह के जितने भी प्लांट्स हैं, आर्थिक महत्व जो है पर्यावरण विशेष में उगने के कारण जो है दूसरे जितने प्लांट ग्रुप हैं उनके कंपैरिजन में इसका उपयोग सीमित उपयोग है, लेकिन सॉइल की फॉर्मेशन में, उनके संरक्षण में और प्लांट सक्सेशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल इनका होता है। देखेंगे कि ब्रायोफाइट्स के कौन-कौन से इकोनॉमिक यूजेस हो सकते हैं, इनकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस किस किस फील्ड में है। Source of fuel, source of food, as medicine, prevention of soil erosion, horticulture, antibiotic uses, as environmental indicator and waste water treatment. तो ये कुछ यूजेस हैं जो कि मुख्य रूप से ब्रायोफाइटा के होते हैं। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में इन बिंदुओं को हम पढ़ेंगे आगे। इसके अलावा कुछ और भी उपयोग है जिनके के बारे में हम जानेंगे, लेकिन ये जो उपयोग है इनके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से जो है अलग-अलग ब्रायोफाइटा इन सब में उपयोगी सिद्ध होते हैं। तो सबसे पहला जो है वो है एज ए मेडिसिन, यानी कि दवाइयों के रूप में किस तरह से जो है ब्रायोफाइटा वर्ग के पौधे या पादप काम में आते हैं। तो मार्केंशिया पॉलीमार्फा जो होती है वो पल्मो, पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस और यकृत रोगों में ये जो है मार्केंशिया पॉलीमार्फा जो ब्रायोफाइट होता है ये काम में आता है। इसके अलावा मार्केंशिया की एक और जाति है मार्केंशिया स्टेलाटा, इसमें जो है एंटी ट्यूमर जो है कैपेसिटी होती है जो कि ट्यूमर के ट्रीटमेंट में काम में आता है। इसके अलावा पॉलीट्राइकम जो होता है उसमें भी एंटी ट्यूमर जो है प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, तो वो जो है ट्यूमर के इलाज में ब्रायोफाइट्स का उपयोग होता है। इसी तरह से रिक्सिया, रिक्सिया हमने पढ़ा था, अगर आपको ध्यान हो तो हमने इसकी एक विशेषता पढ़ी थी कि इसमें जो है क्या पाया जाता है, द्विविभाजी शाखन पाया जाता है और इसमें राइजोइड्स पाए जाते हैं। तो रिक्सिया का उपयोग जो है वो रिंग वर्म के ट्रीटमेंट में किया जाता है। मॉस जो है, मॉस की राख में तेल मिलाकर मलहम तैयार किया जाता है जो कि जले कटे घाव आदि को भरने में काम में आता है। चीन और अमेरिका में जो है वो जो है मियम ब्रायम और फाइलोंटिस नामक जो है ब्रायोफाइटा का उपयोग किया जाता है। उसमें क्या करते हैं, उसको उसकी जो है लुगदी बना लेते हैं और उस लुगदी को जो है घाव पर लगाया जाता है जो कि घाव भरने में सहायक होती है। इसी प्रकार और यूजेस है कुछ, जैसे कि पॉलीट्राइकम ये आपके कोर्स में भी है, आगे हम इसकी लाइफ साइकिल और इसकी जो है डिटेल स्टडी करेंगे। जो पॉलीट्राइकम होता है, ये पॉलीट्राइकम और पॉली, ये आपको अगर थोड़ा सा प्लांट के बारे में देखें तो ये फुट सीटा कैप्सूल में विभाजित होता है, ये नीचे राइजोइड्स पाए जा रहे हैं, ये हम पढ़ चुके हैं। तो जो पॉलीट्राइकम से बनी चाय जो है पित्ताशय और गुर्दे में जो है पथरी को गलाने में सहायक होती है। इसी तरह से स्फैग्नम में जो है वो स्टेलाइजेशन की कैपेसिटी पाई जाती है। स्फैग्नम एक्चुअल में जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि स्फैग्नम जो प्लांट है इसका उपयोग बहुत ज़्यादा जो है इकोनॉमिक दृष्टि से इसका जो महत्व बहुत ज़्यादा है, बहुत इसको उपयोग में लाते हैं हम। में एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है और इसी गुण के कारण स्फैग्नम को जो है मॉस कॉटन भी कहते हैं। गुणों की बात करें तो रूस जापान युद्ध या जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी उस समय इसका उपयोग जो है शल्य चिकित्सा में जो सर्जरी होती है उसमें जो घावों को भरने के लिए, ड्रेसिंग करने के लिए किया जाता है और इसी वजह से इसको मॉस कॉटन भी कहते हैं और के रूप में इसको हम काम में लेते हैं। इसके अलावा पीट टार से प्राप्त जो कहते हैं एक तरह से अर्क होता है जिसे स्फेग्नॉल कहते हैं, वो जो स्किन डिजीज़ है उसमें काम में आता है। इसी तरह से स्फेग्नम को पानी में उबाल कर उसका काढ़ा बना लेते हैं तो आँखों का ट्रीटमेंट में, और अगर कहीं ब्लीडिंग हो रही है तो उसके ट्रीटमेंट में इसको उपयोग में लाया जाता है। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि ब्रायोफाइटा जो है अलग अलग तरह के ब्रायोफाइटों का अलग अलग मेडिसिनल यूज़ होता है। अब देखिए इसका दूसरा यूज है सोर्स ऑफ फूड। सामान्यतः ब्रायोफाइट्स का डायरेक्ट यूज़ नहीं किया जाता फूड के रूप में ह्यूमन बींग्स के द्वारा, किंतु विभिन्न जंतु स्पेशली जो है होते हैं वो जो है इसको खाने के रूप में काम में लेते हैं। और जो है कौन कौन से जो पॉलीट्राइकम है, पॉलीट्राइकम ये पॉलीट्राइकम, इसके अलावा ब्रायम का उपयोग जो है मुर्गियों के जो फीड तैयार होता है उनका जो भोजन तैयार करने में पॉलीट्राइकम और ब्रायम नामक ब्रायोफाइटा का उपयोग किया जाता है। इसी तरह से स्फैग्नम का उपयोग जो है विभिन्न प्रकार के जंतु जो हैं अपने खाने के रूप में करते हैं। और ब्लैक बर्ड जो होती हैं वो मॉस पादप के जो कैप्सूल होते हैं ये इस तरह के इनको खाती हैं। तो डायरेक्ट ह्यूमन बींग इसका जो है उपयोग नहीं करते ज़्यादा, लेकिन दूसरे एनिमल्स इस पर डिपेंडेंट होते हैं। इसी तरह से अलास्का में जो हिरण होते हैं वो पॉलीट्राइकम तथा ड्राइकेनम अल्दिमोसिस को खाते हैं। तो इस तरीके से जो है एज ए फूड या सोर्स ऑफ फूड में भी ब्रायोफाइट्स का उपयोग किया जाता है। अब है ईंधन के रूप में एज ए फ्यूल, सबसे ज़्यादा जो है ईंधन के रूप में इसका उपयोग होता है। अनेक विकसित देशों में स्फैग्नम मॉस अनेक वर्षों से ईंधन के रूप में काम में लिया जा रहा है। ईंधन के रूप में स्फैग्नम पीट एक आदर्श स्रोत के रूप में स्थापित है। ये हाइड्रोजन, इथाइलिन, मीथेन, गैसोलीन इत्यादि के उत्पादन इससे किया जा सकता है। पीट ताप और लाइट विद्युत उत्पादन के लिए भी आगे उपयोगी सिद्ध हो सकती है, ऐसे स्टडीज़ बताती है। इस लाइन पे काम हो रहा है कि इसको हम कैसे ज़्यादा से ज़्यादा जो है ईंधन के रूप में एज ए फ्यूल हम इसको काम में ले सकते हैं। ये स्फैग्नम और स्फैग्नम से किसका फॉर्मेशन होता है? पीट का फॉर्मेशन होता है। ये अभी हम आगे वाली स्लाइड में देखेंगे कि किस तरह से पीट का फॉर्मेशन होता है। थोड़ा सा यहाँ आपको मैं शॉर्ट में बता देती हूँ दोनों चीज़ें। स्फैग्नम अम्लीय जल या दलदल में पाया जाता है, इसलिए मॉस भी कहलाता है। जितना एसिडिक वाटर के कारण इसका पूरा का पूरा जो है डिकम्पोजिशन नहीं हो पाता और नीचे की सतह पर जो इकट्ठी होती जाती है ये स्फैग्नम प्लांट, और क्योंकि एसिडिक उसमें है नेचर में, तो आगे हम पढ़ेंगे पूरा इसको। इस गहरी भूरी काली परत को क्या कहते हैं? पीट कहते हैं। और ये पीट जो है कोयले का स्रोत है। जैसे जैसे नीचे जमा होता जाता है, कार्बोनीकरण हो जाता है और कालांतर में या बाद में जो है ये कोयले के रूप में परिवर्तित हो जाता है। तो इस तरह से स्फैग्नम जो है वो एज ए फ्यूल चेंज हो जाता है पीट के रूप में, और इस पीट का उपयोग हम यहाँ एज ए फ्यूल या ईंधन के रूप में करते हैं। अब देखिए, पिछली स्लाइड में हमने पढ़ा था पीट फॉर्मेशन के बारे में, तो इसको किस तरह से पीट फॉर्मेशन होता है ये इस स्लाइड में हम समझने की कोशिश करेंगे। स्फैग्नम कैसी है? एक्वेटिक मॉस है, और जो एक्वेटिक मॉस है ये अम्लीय जल या दलदल में पाया जाता है, तो वहाँ नेचुरली कि एसिड ज़्यादा है। तो जब एसिड ज़्यादा होता है तो जितने भी डिकम्पोजिंग ऑर्गेनिज्म है, चाहे बैक्टीरिया है चाहे फंजाई है, उनके लिए कैसी कंडीशन हो जाती है? अनफेवरेबल कंडीशन हो जाती है। और इस अनफेवरेबल कंडीशन के कारण जो डिकम्पोजिंग ऑर्गेनिज्म होते हैं वो ज़्यादा डेवलप नहीं हो पाते, बैक्टीरिया की संख्या कम हो जाती है और ऑक्सीजन भी कैसी हो जाती है? लो हो जाती है। और इस वजह से जो है पूरा जो है डेड मैटर का डिकम्पोजिशन नहीं हो पाता और आधा ही हो जाता है, वो पूर्ण अपघटन नहीं होगा वो। और नीचे जब पूर्ण अपघटन नहीं होता तो वो नीचे जो एक लेयर बना लेता है, जिसको कि हम क्या कहते हैं? पीट कहते हैं। और ये पीट जो है आगे चलकर किसका निर्माण करता है? कोयले का निर्माण करता है। इस पीट का की जो निचली लेयर्स है पीट मॉस की, ये जो है इनका कार्बोनीकरण हो जाता है और बाद में जाके ये किसमें चेंज हो जाता है? कोयले में चेंज हो जाता है, जो कि ऐसे फ्यूल काम में आता है। तो ये सारा की सारा क्या है? पीट फॉर्मेशन की। अच्छा, ये प्रश्न पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न इस पर बनता है। तो परीक्षा में प्राय लघुत्तर प्रश्न जो आते हैं, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन आते हैं, उनमें पूछा जाता है कि पीट फॉर्मेशन किस तरीके से होता है। अब इस स्लाइड में हम बात करेंगे बॉक्स सक्सेशन की। तो बॉक्स सक्सेशन में क्या होता है कि जो ब्रायोफाइटा होते हैं, स्पेशली कौन सा ब्रायोफाइटा, स्फैग्नम या दूसरे मॉसेस भी हो सकते हैं, ये मिलकर किसका निर्माण करते हैं? पीट का।
ये हमने पिछले उसमें पढ़ा है कि किस तरह से पीट फॉर्मेशन होती है। अब क्या होता है कि ये जो पीट फॉर्मेशन होती है ये ग्राउंड पर या ज़मीन पर रहती है और वहाँ पर इसकी वजह से क्या होता है कि जब ज़मीन पर ये रहती है तो वहाँ पर ऑर्गेनिक मटेरियल जो है उसकी मात्रा ज़्यादा हो जाती है और इस वजह से जो है जितने भी हाइड्रोफाइट्स उस एरिया में होते हैं वो सीड जर्मिनेशन के लिए उनके लिए फेवरेबल कंडीशन हो जाती है और सीड जर्मिनेशन हो जाता है और हाइड्रोफाइट्स की क्या बनने लगती है, मैट बनने लगती है। तो इस तरह से को जो है ये आगे बढ़ाते हैं। तो किसी भी एरिया में जो है एक पायनियर प्लांट्स के रूप में ये काम करते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन होता है ब्रायोफाइट्स का एक किसी भी सॉइल के कंजर्वेशन में या सॉइल चेंजेस में, या हम कहें कि सक्सेशन में जो है एक मेन स्टेज जो है इनकी होती है और बहुत इम्पॉर्टेंट जो है इनका रोल होता है ब्रायोफाइटा का सक्सेशन के समय में। इसके बाद आता है एज एनवायरमेंटल इंडिकेटर। ब्रायोफाइट जो हैं वो पर्यावरण प्रदूषक सूचक के रूप में काम करते हैं। जैसे ब्रायम आर्जेंटियम है जो कि अगर है इसका मतलब वहाँ की सॉइल कैसी है, अल्केलाइन सॉइल है। तो इस तरह से रेकोमाइट्रियम है जो कि एसिडिक जो है जगह होती है वहाँ पर पाया जाता है। तो इससे हम आइडिया लगा सकते हैं, हम बता सकते हैं कि यहाँ की जो है सॉइल कैसी है, एसिडिक है या अल्केलाइन है। इसी तरह से जो है सिफेलोजिया बाइकस्पिडेटा जो है ऐसे एरिया में पाया जाता है जहाँ जिप्सम की अधिकता होती है और कई बार इस जगह पर जो है जस्ते की भी अधिकता होती है, वहाँ पर भी जो है ये सिफोलेजिया बाइस्पिडेटा पाया जाता है। इसी तरह से मर्सिया तथा मिकिचोफेरा जो होते हैं उनको हम कॉपर मॉस भी कहते हैं क्योंकि ये उस एरिया में उगते हैं जहाँ पर कि कॉपर ज़्यादा होता है, तो हमको इंडिकेशन मिल जाता है कि और मिकिचोफेरा अगर हैं तो हम कह सकते हैं कि उस एरिया में कॉपर होगा। इसी तरह से अगर सिफेलोजिया बाइकस्पिडेटा अगर ब्रायोफाइट पाया जाता है तो वहाँ ये आइडिया लगाया जा सकता है कि जिप्सम और जिंक जो है वहाँ पर हो सकता है। तो ये जो है कुछ एनवायरमेंटल इंडिकेटर के रूप में काम करते हैं और कुछ मॉस जो होते हैं वो प्रदूषण उसको सीधा ही सोख लेते हैं, जैसे लेड का लेड है, क्रोमियम है, जिंक है, निकल है, इनको जो है सोख लेते हैं और जब ये प्लांट डेड हो जाते हैं तो इन प्लांट से जो इनकी लीचिंग होती है वो भी बहुत धीरे होती है। तो इस प्रकार जो होते हैं ब्रायोफाइट्स जो होते हैं जितने भी टॉक्सिक पदार्थ होते हैं उनका अवशोषण कर कर वातावरण को स्वच्छ रखते हैं। तो कुछ मॉस जो होते हैं उनकी उपस्थिति जो है वो सॉइल में पीएच की इंडिकेशन देती है। इंपॉर्टेंट फीचर इसका ब्रायोफाइट्स का होता है। इसके बाद है कुछ जो है रासायनिक पदार्थ भी हमें जो है ब्रायोफाइट्स से मिलते हैं। कौन कौन से? कुछ रासायनिक पदार्थ जैसे फ्लेवेनॉइड्स, ट्राइपेरिनॉइड्स, फिनोलिक्स इससे मिलते हैं। इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि स्फैग्नम से जो पीट मिलता है उससे सेलुलोज जो है उसको केमिकल रिएक्शन द्वारा किसमें बदल देते हैं, शुगर में, और शुगर को किसमें बदल दिया जाता है, अल्कोहल में, उसका उपयोग किया जाता है। और पैराफिन एसिटिक एसिड भी काम में लिए जाते हैं।
ये भी किससे मिलेंगे? पीट से मिलते हैं। पीट से अमोनिया, पैराफिन, एसिटिक एसिड भी प्राप्त होते हैं। तो इसका भी एक बहुत बड़ा यूज़ है कि हम जो है इससे केमिकल पदार्थ काम में ले सकते हैं। कैसे होता है स्फैग्नम? ये पीट और इस पीट को जो है केमिकल रिएक्शंस के द्वारा पहले किसमें चेंज किया जाता है? शुगर में चेंज किया जाता है और फिर शुगर को जो है केमिकल रिएक्शंस द्वारा किसमें चेंज कर दिया जाता है? अल्कोहल। तो इस तरह से जो है स्फैग्नम से जो पीट मिलती है वो किसमें कन्वर्ट हो जाती है? अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाती है। तो एक तरीके से देखा जाए तो स्फैग्नम जो है ब्रायोफाइटा का जो प्लांट है उसका जो है बहुत सारे Economic Importance उसकी है, उसके बहुत सारे यूजेस हम करते हैं। इसके बाद आता है एज ए पायनियर। ये मैं थोड़ा पहले भी बता चुकी। एक्चुअल में क्या होता है कि ब्रायोफाइट जो है सॉइल की फॉर्मेशन में बहुत इंपॉर्टेंट जो है इनकी रोल होता है। चट्टाने आदि जो ड्राई स्थान पर पहले लाइकेन स्थापित होते हैं और इसके बाद जो है मॉस इन स्थानों पर उगने लगते हैं और बाद में जो है मॉस मृदा पर एकत्रित होने के कारण कार्बनिक पदार्थ की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे इस पर अन्य पादपों के बीज अंकुरित हो जाते हैं। जैसे मैंने आपको बताया, देखिए कि क्या होगा कि ये जो धीरे धीरे सबसे पहले कहीं पे लाइकेन आएँगे, उसके बाद जब मॉस आ जाते हैं तो एक मैट का निर्माण कर लेते हैं और इनमें क्या है, वाटर को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी होती है, तो वाटर एब्जॉर्प्शन हो जाता है और वाटर एब्जॉर्प्शन हो जाता है तो जितने भी हाइड्रोफाइट्स हैं उनकी सीड को एनवायरमेंटल कंडीशंस मिल जाती हैं और कार्बनिक पदार्थों की मात्रा ज़्यादा हो जाती है। जब कार्बनिक पदार्थों की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो एक तरह से फेवरेबल कंडीशन हो जाती है सीड जो है जर्मिनेशन के लिए, तो धीरे धीरे जो है वहाँ दूसरे पादपों के बीज भी अंकुरित हो जाते हैं। इसके बाद है पैकेजिंग मटेरियल। फिर देखिए आप इस स्फैग्नम। स्फैग्नम पादप मुलायम और शॉक ऑब्जर्वर होने के कारण कि कांच की वस्तुओं की पार्सल में पैकिंग सामग्री के रूप में काम में लिया जाता है। इसी तरह से और भी प्लांट्स हैं जो कि पैकिंग जो है उसमें काम में आते हैं, जैसे कि हाइमन क्यूसी प्रेसिफॉर्मी भी जो है पैकिंग में काम में आता है। इसी तरह से नेकरा क्यूनुलेटा भी जो है पैकिंग में काम में आते हैं। इसके अतिरिक्त स्फैग्नम में स्पंज के समान जल अवशोषण और संग्रहण की विलक्षण क्षमता होती है, जो अपने शुष्क भार से 200 गुना अधिक जल अवशोषित कर सकता है। इसलिए सीडलिंग तथा जलीय जंतुओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजने के लिए पैकिंग सामग्री के रूप में इनको काम में लिया जाता है। तो जो कि जो है जब ट्रांसफ़र होगा चीज़ों का इधर से उधर जाएँगी तो उनको ड्राइनेस उनमें नहीं हो। ये देखिए आप स्फैग्नम, स्फैग्नम के बॉल जो है शॉक एब्जॉर्बर के रूप में काम में लिया जाता है, यानी कि पैक कर देंगे तो आपस में टकरा कर जो है चीज़ें नहीं टूटेंगी। तो स्पेशली वो चीज़ें जो बहुत फ्रैगाइल होती हैं, जैसे कि कांच है, ग्लास है, तो उनकी पैकिंग में जो है उनको बीच बीच में रखा जाता है ताकि वो आपस में टकराने से बच सके और उनका डैमेज नहीं हो। इसी इसी तरह से ये देखिए स्फैग्नम और इस स्फैग्नम से इस तरह से जो है इनके ब्लॉक्स बना लिए जाते हैं। एक दूसरी बात ये है कि स्फैग्नम, ड्राई स्फैग्नम में क्या है कि बहुत ज़्यादा वाटर को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी होती है। तो घरों में भी हम अगर कोई प्लांट लगाते हैं जैसा कि प्लांट जो कि नमी में, जिसको कि नमी की ज़्यादा ज़रूरत होती है तो मॉस स्टिक जो स्पेशली जो बेल वगैरह होती हैं तो गमलों में भी जो है इसको मॉस स्टिक के सहारे हम चढ़ा देते हैं। तो वो पानी आप दोगे तो वो उसको एब्जॉर्ब करके रख लेंगी और क्योंकि उनकी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है वाटर एब्जॉर्प्शन की और धीरे धीरे प्लांट को नमी मिलती रहेगी। तो बार बार हमें पानी देने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती और जो अगर ऐसे प्लांट है जिनको कि ह्यूमिड ज़्यादा चाहिए, वो उसकी रिक्वायरमेंट भी पूरी करते हैं। तो पैकेजिंग मटेरियल के रूप में इसका बहुत ज़्यादा उपयोग होता है। इसके बाद है वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट। फिर देखिए, स्फैग्नम पीट अत्यधिक अवशोषक क्षमता दर्शाता है, क्योंकि हमने पहले पढ़ा है कि जो जो वाटर को जो है एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है वाटर की इसमें तो क्या होता है, जितने भी टॉक्सिन पदार्थ होते हैं वो उनको भी एब्जॉर्ब करेगा। ऐसा तो है नहीं कि उसमें से टॉक्सिन पदार्थ निकाल देगा और जो है फ्रेश वाटर को जो है एब्जॉर्ब करेगा, टॉक्सिन्स को भी ले लेता है ये। और इसीलिए जो है एक बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव फ़िल्टर और अवशोषक के रूप में जो है वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट में इसका उपयोग हम कर सकते हैं। फैक्ट्रियों से निकलने वाले जितने भी जो है एक तरह से वेस्ट मटेरियल होता है, वेस्ट वाटर होता है, उसमें से जो है लेड, कॉपर, मरकरी, आयरन आदि जैसे जो हैवी मेटल्स हैं जो उनको भी ये अवशोषित कर लेता है और जो है एक तरह से वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट में जो है क्लियर क्लियरिंग एजेंट का काम भी ये करता है। इसके बाद है यूज इन हॉर्टिकल्चर। पिछली स्लाइड में मैंने आपको बताया कि किस तरह से मॉस स्टिक लगा के जो है इसको गमले में लगा के गार्डनिंग में काम में लिया जाता है। तो हॉर्टिकल्चर में भी जो है ब्रायोफाइट्स के सदस्यों का बहुत उपयोग किया जाता है, जैसे पॉलीट्राइकम है, ल्यूकोब्रायम है, स्फैग्नम है, हॉर्टिकल्चर में काम में लिया जाता है, क्योंकि इनकी सीधी सी बात है कि इनकी जो है वाटर एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है। तो क्या करते हैं, जैसे पॉलीट्राइकम है, स्फैग्नम है, इनकी क्या है वाटर एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है। तो बीज जब जब क्यारियों में बीज डालते हैं या जो है कलम रोपण करते हैं तो वहाँ पर इनको डाल दिया जाता है ताकि पानी जो है एब्जॉर्ब कर लेंगी ये, और जो सीड्स हैं जो कि हमने जर्मिनेशन के लिए डाले हैं उनकी रिक्वायरमेंट को पूरी करती रहेंगी और प्लांट की ग्रोथ आसानी से हो जाएगी। तो ये आपको दिख रहा है इस तरीके से बना देते हैं। ये मॉस स्टिक है, ये तो है ही, ये मॉस स्टिक है, ये स्फैग्नम का। और इस तरह से देखिए, इस तरह से भी जो है एक मिट्टी के चारों तरफ इसको, ये तो एक्चुअल में ये एक तरह से मॉस स्टिक का ही रूप है, गमले का रूप दे दिया, मिट्टी के चारों तरफ स्फैग्नम लगा दिया जाता है या जो मॉसेस लगा दी जाती हैं और अंदर कोई प्लांट लगा दिया जाता है तो उसकी वाटर रिक्वायरमेंट को ये पूरा करते हैं। इसी तरह से जो है आर्टिफिशियल जो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है उसमें एयर लेयरिंग में भी मॉस का उपयोग किया जाता है, जो कि स्टॉक और सियोन को लगातार नमी प्रदान करते हैं। जैसे कि जहाँ कहीं पे भी कटिंग करते हैं, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन करते हैं, जैसे गुलाब की कटिंग लगाई हमने या गुट्टी करते हैं, वहाँ पर मॉस को बीच में लगा देते हैं और वहाँ से उसको पानी आराम से मिलता रहता है। तो इस तरह से हॉर्टिकल्चर में ब्रायोफाइट्स का उपयोग किया जाता है। इसके बाद है प्रिवेंशन ऑफ सॉइल इरोजन, यानी कि मृदा अपरदन को रोकने के लिए भी ब्रायोफाइट्स का या मॉसेस का बहुत ज़्यादा उपयोग होता है। क्योंकि क्या होता है कि जो रोडोब्रायम है या डाइक्रेनम है, जो कुछ ऐसे ब्रायोफाइट्स या मॉस होते हैं जो कि पहाड़ी की ढलानों पर जो है सॉइल इरोजन को रोकते हैं। इन ढलानों पर जो है पानी का अवशोषण कर लेते हैं ये और अन्य पौधों के बीज को अंकुरण हेतु एक सीड बेड उपलब्ध कराते हैं। जैसे क्या होता है सॉइल इरोजन, जब तेज़ बारिश होती है तो जब पानी ऊपर से नीचे आता है तो रास्ते में जितनी भी सॉइल आई वो नीचे आ गई, यानी कि सॉइल का इरोजन हो गया। जब ज़्यादा, बहुत ज़्यादा सॉइल इरोजन हो जाता है तो जो है वहाँ पर सीड्स को अंकुरण के लिए जो है एनवायरमेंटल कंडीशन प्रॉपर नहीं मिल पाती। तो ऐसे में क्या होता है, ये जो मॉसेज होती हैं ये एक तरह से बीच में बैरियर का काम करती हैं और पानी का अवशोषण कर लेती हैं और उस अवशोषित पानी में सीड्स आराम से ग्रो कर लेते हैं। इसी तरह से कुछ जो है फलों के बागों में भूमि कटाव को रोकने के लिए स्पेशली इनको लगाया जाता है मॉसेस को। इस तरीके से देखिए कि यहाँ पर अगर कटाव है तो अगर यहाँ पर कोई भी मॉस होगी तो वो जो है कटाव को रोकने में सहायता करेगी इस तरीके से। और होता है कि जो शाकनाशी रसायनों का यूज़ करते हैं तो पेड़ों के बीच की जो भूमि होती है वो डिटेरियोरेट हो जाती है उसकी क्वालिटी। तो ऐसी जगह पर जो है पॉलीट्राइकम या जो है सेरेटॉन या एट्राइकम जो है जैसे मॉसेस का उपयोग कर कर जो है सॉइल के कटाव को रोका जा सकता है। तो पॉलीट्राइकम का यूज़ कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि किस तरह से, क्योंकि क्या है ये मॉइस्चर को कंटेन करती हैं, मॉइस्चर को अपने पे सोख के रखती हैं। तो अगर किसी भी एनवायरनमेंट में या किसी भी जगह पर अगर ये मॉस है तो वाटर को रिटेन करके रखेंगी और सॉइल को भी पकड़ के रखेंगी, तो जो है मृदा का जो या सॉइल का जो है इरोजन कम होगा। तो ये भी इसका एक इम्पॉर्टेंट यूज़ है। इसके बाद है रिसर्च में Mosses and liverworts are used in research in the field of genetics. The mechanism of sex determination in the plant is discovered in the liverwort. तो रिसर्च के क्षेत्र में भी जो है इनका उपयोग एज ए जो है बेस किया जाता है। तो कुछ आपको मैंने उपयोग बताया, इसके अलावा कुछ और भी उपयोग है, जैसे कि पॉलीट्राइकम जो इसकी स्पीशीज़ है उसके जो है प्लांट्स को फाइबर के रूप में काम में लिया जाता है, जैसे टोकरी टोपी आदि बनाई जाती हैं। इसी तरह से एक ब्रायोफाइट है ड्राई ड्राईक्रेनम, उसका उपयोग जो है लैंप जो है उसकी बत्तियाँ बनाने में किया जाता है। इसी प्रकार कुछ मॉसेस को गद्दे तकिए आदि के में भी भरने के काम में लिया जाता है। कुछ मॉस की जो जातियाँ होती हैं उनको शिप में जो है बीच बीच में दरार आ जाती है उसको भरने में भी काम में लिया जाता है। और जापान में मॉस को जो है as a ornamental trees plants भी काम में लिया जाता है। वहाँ पर बगीचों में और रास्तों में किनारों की तरह इसको उगाया जाता है ताकि ये दूर से ऐसा लगता है जैसे हमने बहुत डेंस ग्रीन कलर का कारपेट बिछाया रखा है। इस तरह से जो है ब्रायोफाइट्स के जो है कुछ ऑर्नामेंटल यूजेस भी होते हैं। ब्रायोफाइटा के आज हमने इकोनॉमिक यूजेस पढ़े हैं या Economic Importance of Bryophyte पढ़ी है, इस दृष्टि से भी बहुत उपयोगी है।
इस पर एक बड़ा प्रश्न भी सीधा आपसे पूछा जाता है, छः नंबर का भी पूछा जाता है कि write a note on the economic importance of bryophyte. कई छोटे छोटे प्रश्न भी बनते हैं, आपसे कई बार पूछा जाता है कि जो है मृदा अपरदन को रो, रोकने के लिए कौन सी स्पीशीज़ काम में आती है ब्रायोफाइटा की, पैकिंग के रूप में कौन से मॉसेस काम में लिए जाते हैं, या पीट की फॉर्मेशन किस तरह से होती है, या ऐसे जो है दो मॉसेस के नाम बताइए जो कि एनवायरमेंटल इंडिकेटर के रूप में काम में आते हैं। तो इस पर बहुत सारे छोटे प्रश्न भी बनते हैं और एक बड़ा नोट भी आता है इस पर, शॉर्ट नोट भी आ जाता है कई बार। तो परीक्षा की दृष्टि से ये विषय बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you so much.